फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रिकल सिस्टम में जो Earthing Conductor हम लोग यूज़ करते हैं उसके साइज़ के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि इलेक्ट्रिकल सिस्टम में जो Earthing Conductor यूज़ किए जाते हैं उसकी साइज़ का कैलकुलेशन इतना ज़्यादा ज़रूरी क्यों है, Earthing Conductor की साइज़ को डिटरमाइन कैसे करें। अगर हम आपसे ये पूछे कि बिना बुक पेन लिए आपको ये बताना है कि मोटर में जो अर्थिंग की हुई है क्या Earthing Conductor का साइज़ सही है या अंडर रेटेड Earthing Conductor लगाया हुआ है, ये आप कैसे पता करेंगे, इसका एक थंब रूल आज मैं आपको दूंगा। दूसरा, हम लोग ये भी देखेंगे कि Earthing Conductor की साइज़, ये टॉपिक इतना ज़्यादा ज़रूरी क्यों है, इसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है आपके day to day electrical working में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहला सवाल तो यही आएगा कि चाहे मोटर हो या पावर जेबी हो, जो Earthing Conductor आपने कनेक्ट करके रखा है वो अगर अंडर साइज का हुआ तो उससे प्रॉब्लम क्या हो सकती है। देखिए, बेसिकली अर्थिंग हम लोग इसलिए करते हैं ताकि जो भी इक्विपमेंट में अर्थिंग की हुई है, लीकेज करंट उसी Earthing Conductor से फ्लो होगा और ग्राउंड होगा। बेसिकली Earthing Conductor का काम यही होता है कि किसी भी एबनॉर्मल कंडीशन में जो लीकेज करंट है उसे हम लोग जल्दी से जल्दी ग्राउंड कर सके। यही रीज़न है कि हम लोग अर्थिंग प्रोवाइड करते हैं पूरे इलेक्ट्रिकल सिस्टम में। तो अर्थिंग लगाने का मेन पर्पस यही है कि जिस इक्विपमेंट में हम लोग अर्थिंग कर रहे हैं, लीकेज करंट के वजह से उस इक्विपमेंट में भी कोई हार्म नहीं होना चाहिए और जो पर्सन उस इक्विपमेंट पर काम कर रहे हैं उन पर्सन की सेफ्टी भी एश्योर होनी चाहिए, उन पर्सन को भी इलेक्ट्रिकल शॉक नहीं लगना चाहिए। बट दोस्तों, अगर इलेक्ट्रिकल सिस्टम में चाहे वो मोटर हो, पावर जेबी हो या और कुछ हो, अगर Earthing Conductor की साइज़ रिक्वायरमेंट से कम है तो उसके वजह से प्रॉब्लम ये होगी कि जैसे ही लीकेज करंट उस Earthing Conductor में से फ्लो होगा वो Earthing Conductor पूरी तरीके से जल जाएगा, क्योंकि वो अंडर साइज़ का आपने लगा रखा है। लीकेज करंट का जो मैग्नीट्यूड है, आपका अर्थिंग करंट उतने मैग्नीट्यूड ऑफ करंट को सस्टेन ही नहीं कर पाएगा और अगर आपका Earthing Conductor ही जल जाता है तो ये अपने आप में एक अनसेफ कंडीशन है जो एक साइट पर अराइज हो गई है। ये Earthing Conductor जलने के वजह से भी इंजुरी हो सकती है और एक्सीडेंट हो सकता है। यही इंपॉर्टेंस है कि एक Earthing Conductor की साइज सही होनी चाहिए। बहुत बार दोस्तों इंडस्ट्री में ऐसा देखा गया है कि मान लीजिए एक वेल्डिंग मशीन है, उस वेल्डिंग मशीन को हमने अर्थिंग प्रोवाइड करके रखी है और वेल्डिंग का काम चल रहा है। वेल्डिंग करते करते बहुत बार ऐसा होता है कि जो Earthing Conductor है ये पूरी तरीके से जल जाता है और आपको ये पता ही नहीं चलता कि ये Earthing Conductor इस तरीके से जल कैसे गया। दूसरा एक ऑब्जर्वेशन ये भी रहा है कि बहुत बार इंडस्ट्री में जीआई वायर के थ्रू अर्थिंग की जाती है। अब जैसे एक मोटर है, उस मोटर को जीआई वायर के थ्रू हमने अर्थिंग दे रखी है। दूसरे टाइम जब हम लोग राउंड पर जाएंगे तो ऑब्जर्वेशन में ये देखने को आएगा कि मोटर में जो जीआई वायर के थ्रू अर्थिंग दी गई थी वो जीआई वायर ही पूरी तरीके से टूट गया है और आपको ऐसा लगेगा कि जीआई वायर तो एक सॉलिड मटेरियल है, ये कैसे पूरी तरीके से टूट सकता है।
तो इसके पीछे का भी रीज़न यही है कि जब लीकेज करंट उस जीआई वायर के थ्रू फ्लो हुआ तो उस वायर में इतनी कैपेसिटी ही नहीं थी कि वो लीकेज करंट के मैग्नीट्यूड को सस्टेन कर सके, और यही रीज़न है कि लीकेज करंट फ्लो होते वक्त वो वायर पूरी तरीके से ब्रोक हो गया, वो उसको सस्टेन ही नहीं कर पाया। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप जो Earthing Conductor यूज़ कर रहे हैं, फिर चाहे आप एक कॉपर या एल्यूमिनियम का कंडक्टर यूज़ करें, आप जीआई वायर यूज़ करें या अर्थिंग स्ट्रिप यूज़ करें, वो अप्रोप्रिएट साइज़ की होनी चाहिए, अदरवाइज़ आप एक अनसेफ कंडीशन क्रिएट कर देंगे। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि वो कौन सा थंब रूल है जिसके बेसिस पे आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि एक Earthing Conductor की साइज़ कितनी होनी चाहिए। देखिए, बहुत बार जब आप साइट पे जाएंगे तो हर बार आपको बुक पेन लेके ये कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है फॉर्मूला लगा के कि Earthing Conductor की साइज़ कितनी होनी चाहिए। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए ठीक है, इंटरव्यू में भी हो सकता है आपसे फॉर्मूला पूछ लें, पर प्रैक्टिकली आप वर्क करने जाएंगे तो आपको नॉर्मल थंब रूल्स पते होने चाहिए। तो देखिए, Earthing Conductor का थंब रूल ये कहता है कि जैसे मान लीजिए एक पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है जहां से आप पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। अब उस पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में आपने जो पावर कंडक्टर्स का यूज़ किया है उसके साइज़ के 50% साइज़ की Earthing Conductor आपको यूज़ करनी है। मैं आपको एक एग्जांपल देके बताता हूँ, उससे आप समझ पाएंगे कि मान लीजिए आपके जो पावर कंडक्टर्स हैं ये 25 स्क्वायर एम एम साइज़ के हैं, मतलब आपने आर वाई बी जो तीन पावर कंडक्टर्स आपने लगाए हैं जिसके थ्रू पावर फ्लो होने वाला है उसकी साइज़ 25 स्क्वायर एम एम है। अब इस पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड को आप अर्थिंग करने जा रहे हैं और आपके माइंड में ये सवाल है कि Earthing Conductor की साइज़ कितनी होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने एक पतले से वायर से अर्थिंग प्रोवाइड कर दी और जब लीकेज करंट फ्लो होगा तो वो पूरा कंडक्टर ही जल जाएगा, ये केस नहीं होना चाहिए। तो ये थंब रूल आपको याद में रखना है कि अगर पावर कंडक्टर की साइज़ 25 स्क्वायर एम एम है तो 25 का कम से कम 50% साइज़ का आपको Earthing Conductor यूज़ करना है। यानी कि मान लीजिए 10 स्क्वायर एम एम का कंडक्टर आपको अर्थिंग के लिए यूज़ करना चाहिए। अगर आप एक छोटा सा जीआई वायर लगा दिए हैं तो उससे आपने फिजिकली तो ये बोल दिया कि मैंने अर्थिंग प्रोवाइड कर दी, लेकिन वो अर्थिंग अभी भी इफेक्टिव नहीं है। उस अर्थिंग के वजह से अनसेफ कंडीशन क्रिएट हो चुकी है और लीकेज करंट के वजह से वो अर्थिंग आपके इक्विपमेंट को और आपके पर्सन को सेफ नहीं कर पाएगी। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंडस्ट्री में डे टू डे वर्किंग में आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, आप ये देखकर आइडेंटिफाई कर पाएँ कि Earthing Conductor की साइज़ अप्रोप्रिएट है या अंडररेटेड है, ताकि उस हिसाब से आप अपने वर्किंग से आपके आसपास के एनवायरनमेंट को सेफ बना सकें। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ अगले हफ्ते ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.